तो वेल्कम बैक गाइस और आज हम लोग खेलने वाले तकाशी निंजा वारियर समुडाएं और मैं बहुत दिनों से तकाशी तकाशी निंजा वारियर खेल रहा हूँ इसलिए मेरा तकाशी बिल्कुल मैक्स लेविल पर है जैसे कि कम्मुनिटी पोस्ट में तकाशी को इस इसलिए इस वीडियो पर आपको तकाशी के सारे बॉस वाइट्स देखने को मिलेंगे आपको पूरा यूट्यूब में और कहीं भी ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा क्यूकि मेरे पहले किसी भी यूट्यूबर ने तकाशी को मैक्स करके सारे बॉस वाइट्स कंप्लीट नहीं तो आज प्रो प्लेयर गेम प्लेय होगा तकाशी का यह जगह बहुत ही स्पेशल है यह पर आपको इसली गोल्ट मिल जाते हैं इसलिए जब आप इस जगह पर आओगे तो आपको इस जगह के सारे गोल्ड लूट लेने हैं बट कुछ-कुछ गोल्ड आपके हार्थ से निकल जाएंगे तो कोई बात नहीं ऐसे होता है मेरे साथ भी हुआ ही अब बाड़ है सिकंड बॉस फाइट की देखना गाइस मैं इसे इजली हडा दूंगा बिल्कुल इजली देखा गाइस मैं चीत किया प्रो प्लेयर गेम प्लेई अब यह पर एक वुल्फ है इस वुल्फ को हमें हडाना पड़ेगा यह रहा वुल्फ इस वुल्फ को डेमेज बहुत ही कम लगता है बट मैंने फिर भी इसे हडा दिया तो यह बहुत ज्यादा ही प्रो प्लेयर बला गेम प्लेई था क्योंकि यह कुछी सेकंड के लिए टिका और अब इन पांचों को एक साथ चलो मैजिक करके इने रोकते हैं फिर इसको मारते हैं एक साथ डेमेज देखा गाइस तो चलिए हमारे निक्स बॉस फाइट में इसे भी कुछी सेकंड में उरा दिया में इनका तो कोई इंचत ही नहीं है और पांच बॉस बचे है उन्हें भी हम इजली हरा देंगे वैसे जो बड़ेक्टे यूटीवर्स होते हैं वो इन सभी पॉसों को हराने में बहुत महिनत करते हैं और मैं एक ही बारी में इन सभी को हरा रहा हूँ बिना किसे महिनत के तो आ जाये वोगे तो यह थोरा बोर्रिंग हो रहा है इसके बाद हम बिना मैजिक के किसी बास को हडाेंगे तो गाइस हम लोग आ जोके है एज बैटर्लम całe है पर हम तकशी के फादर से लगने बाल है और उसे बिना मैजिक के ही हडाने बाल है वैसे तो तकशी के फादर तकशी से ज्यादा स्ट्रॉग है बट हम फिर भी उसे हडा सकते हैं तो गाइस यह चलेंज भी हमने कम्प्लीट कर लिया बड़े-बड़े यूटिपर से हफिर जाते हैं और तकशी के फादर से लड़कर आसानी से जीत भी नहीं बाते और गाइस अब बाढ़र इस जहरी ले मोटे पहलवान को हराने की जोनके जहर मारता है अब जेहा वह जहर तो गाइस हम इतने इजी से इस जहरीले पहलवान को हरा रहे है इसके लिए तो एक लाइक बनता है गाइस इस वीडियो पर सिप पाँच लाइक कर दो तो ही अच्छा है और अब यह रहा आखरी बॉस वाइड यह सबसे ज्यादा ताकत पर बॉस है और इसको हराने का एक सिक्रेट ट्रिंग भी है जो कि मैं इसी वीडियो पर आपको बताऊंगा इसके लिए आपको यह पूरा बैटल ध्यान से देखना पड़ेगा वैसे यह बॉस जब ऐसे कुछ सा हो जाते है तो आपको इसके सामने ही जही जाना मैं ऐसे दौरते रहना चाहिए अगर खोल खोल तौर होगे तो आसानी से इस बड़े से मॉंस्टर को हरा सकते हो इस बस को हराना इतना भी आसान नहीं है और मेरा मैक्स लेबल है फिर भी मैं इसे हरा नहीं पारा तो गाइस आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो पर एक लाइक करतीजी और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को सब्स्ट्राइब कीजी मैं फिर मिलूंगा एक अच्छे वीडियो के सार तब तक के लिए टाटा एंड थेंक्यू फर वाचिंग